नमस्कार दोस्तों, फिर से आपका स्वागत है Elliott Crypto Corner के एक नए वीडियो में। हमारे दोस्त VeChain ने पिछले हफ्ते में आरंभिक रूप से उछाल करने में सफलता प्राप्त की और फिर से अपने पिछले उच्चांकों को पार किया। हालांकि यह अपने इन स्तरों पर बनाए नहीं रख पाया और इसलिए यह फिर से $0.0213 के स्तर पर गिर गया है, जहां यह अब तक है। इस मुद्रा का दिखावट से बड़ा आकर्षण है, लेकिन हमारी प्राथमिक उम्मीदों के अनुसार इसे स्पष्ट रूप से पीछे छोड़ देना चाहिए। हम भरपूर उम्मीद के साथ इसे नारंगी तरंगी के हिस्से के रूप में लगभग $0.0280 तक वृद्धि की उम्मीद करते हैं। हम इस मुद्रा में बड़ी संभावना भी देखते हैं, जैसा कि दो दिन का चार्ट दिखाता है। यह अब भी $0.0420 और $0 के बीच ब्लू व्यापार क्षेत्र में है, लेकिन यह पहले ही हरित तरंग तीन पर काम कर रहा है, जो मूल्य को हरित रंग के लक्ष्य क्षेत्र में बड़े पैमाने पर ले जाने के लिए नेतृत्व करेगा, जो $0.5796 से $0.7540 के बीच है। बिटकॉइन वर्तमान में साइडवेज में ही चल रहा है, लेकिन इसमें स्पष्ट रूप से ऊपरी दबाव का सहारा है। हमने जिस वीडियो विश्लेषण में भी कल समझाया था, वर्तमान संरचना के साथ यहाँ पर चार्ट में नहीं दिखाए गए वेव्स की गिनती के लिए अन्य संभावनाएं हैं। एक विचार यह है कि इव वेव आखिरकार पूरा नहीं हो सकता। क्रिप्टोकरेंसी इस कम को और भी नीचे बढ़ा सकती है, जो केवल जब हरित तरंग इव की मौजूदा कम का नीचा जाता है तो महत्वपूर्ण होगा, या यह ऊपर जमा सकती है और इस तरह से एक ऊर्ध्ववर्धक त्रिकोण संरचना बना सकती है। इसके अलावा हरित तरंग वी भी पहले खत्म हो सकती है, लेकिन ये काफ़ी संभावना नहीं है क्योंकि इसकी व्यापार राशि अन्यथा बहुत ही छोटी होगी। बिटकॉइन अभी भी वेव्स एक और दो को आगे बढ़ा सकता है, जिन्हें हम प्राथमिक रूप से पूरा हो चुके होते हैं, और इकतीस हज़ार चार सौ पचहत्तर डॉलर के समर्थन के नीचे जा सकता है, लेकिन वर्तमान संकट इसके लिए आवश्यक नहीं है। ये सभी अन्य विकल्प भी तब से बाहर हो जाते हैं जब क्रिप्टो बेलवेदर आखिरी उच्च से गुजरता है। तो हम जारी रखते हैं कि बीटीसी वर्तमान में हरित पांच भागी चाल के अंतिम हिस्से पर काम कर रहा है, जो आखिरकार इसे हरित वेव तीन के उच्च से गुजारने ले जाएगा। इथेरियम के साथ ये भी संभावना है कि यह वेव दो को फिर से बढ़ा सकता है, जिसे हम प्राथमिक रूप से पूरा मानते हैं, और इतनी गहरी रीसेट कर सकता है कि फिर से हमारे हरित लक्ष्य क्षेत्र निर्देशांक एक हज़ार चार सौ सत्तावन डॉलर माइनस एक हज़ार सात सौ चौवन डॉलर में गिर जाए। इसलिए हम इस मूल्य सीमा को सक्रिय रखते हैं। हालांकि जैसे ही क्रिप्टोकरेंसी ने दो हज़ार एक सौ अड़तीस डॉलर के पास की प्रतिरोध को स्थायी रूप से पार कर लिया होगा, यह विकल्प भी अवाप्त हो जाएगा। हम उम्मीद करते हैं कि इथेरियम जल्द ही इस कठिनाई को पार करेगा और हरित वेव तीन को बढ़ाने के लिए। दैनिक चार्ट दिखाता है कि आठ सौ तिरासी डॉलर के नीचे नए निम्न स्तर अब तक तीस प्रतिशत के लिए संभावित है। हमारे पूरे वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। कृपया हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें ताकि आप हमारे वीडियो देख सकें। धन्यवाद। अलविदा।